नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टमेंट में। दोस्तों, शेयर मार्केट के अंदर जो है उतार चढ़ाव आते रहते हैं और मैं हमेशा आप लोगों को कहता रहता हूँ, शेयर मार्केट के बारे में अगर कोई आपसे पूछे या मुझसे पूछे तो मेरा एक ही आंसर होगा कि शेयर मार्केट जो है अप डाउन करेगा और यही रोज़ होता भी है। शेयर मार्केट कभी ऊपर जाता है, कभी नीचे आता है। सेम चीज़ Stocks के साथ भी होती है। आज की डेट में सेंसेक्स जो है पाँच सौ बहत्तर पॉइंट ऊपर गया है और लगभग निफ्टी भी इसी प्रपोर्शन में, मतलब सेम रेंज में लगभग एक प्रतिशत के करीब निफ्टी के अंदर भी उछाल देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन बहुत सारे ऐसे शेयर हैं जिनके अंदर गिरावट देखी गई है। अभी हाल ही में एक आईपीओ आया था, अभी हाल ही में तो नहीं कहूँगा, पिछले पाँच छः महीने के दौरान ये आईपीओ आया था। वहाँ से एक कंपनी का शेयर जो है बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट देख रहा है। उसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने के लिए मिला है। लगभग 60 टू 65 परसेंटेज का जो है यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिली है। और शेयर को एक बाइंग रेंज में, मैं कहूँगा बाइंग रेंज में है शेयर, अगर आप एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो। लेकिन मैं कहूँगा क्लियरली यहाँ पे कहना चाहूँगा, ये न्यू एज कंपनी है और न्यू एज कंपनियों में बहुत सारे बिजनेस जो हैं गिरे भी थे, उसके बारे में भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दूंगा। क्योंकि जैसे आप लोगों ने देखा पेटीएम, पॉलिसी बाज़ार, जो भी नए नए आईपीओ आए, इवन एलआईसी, इतना दिग्गज कंपनी, लेकिन आईपीओ आने के बाद ये धराशायी हो रखा है। ये जो कंपनी के बारे में दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा, इसका शेयर भी बहुत ही सस्ता मिल रहा है। और साथ ही साथ एक दूसरा आईपीओ आया था हाल ही में, उसका शेयर जो है अच्छा काम कर रहा है। दोनों के दोनों बाइंग रेंज में है और लॉन्ग टर्म के लिए Multibagger आप लोगों के लिए बन सकते हैं। लेकिन स्टॉक मार्केट के अंदर अगर आप लोग एक चीज़ पे फोकस नहीं करेंगे, अगर आप एकाएक पैसा बनाना चाहते हैं, जल्दी से पैसा बनाना चाहते हैं, तो शेयर मार्केट आप लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। मैं क्लियरली बता देना चाहता हूँ, शेयर मार्केट आप लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारे व्यूअर ऐसे हैं कि उनको ऐसा चाहिए कि आज हमें दो रुपये का शेयर बता दीजिए, आज हमें पाँच रुपये का शेयर बता दीजिए, दस रुपये से सस्ते शेयर हमें बता दीजिए, हम उनको Buy करें और लाखों करोड़ों कमाएं। क्या ऐसा होना पॉसिबल है? बहुत कम, बहुत कम शेयर ऐसे हैं। इवन Bajaj Finance का शेयर पाँच रुपये से पहुंच गया है कहाँ पे, आज की डेट में हज़ार रुपये। लेकिन आप ये तो सोचिए कि जिस टाइम पे Bajaj Finance पाँच रुपये का था, उस टाइम पे Bajaj Finance के साथ कितने और ऐसे शेयर थे जो कि आज की डेट में आप लोगों को दिखते ही नहीं हैं। कंपनियां बंद हो चुकी होंगी, शेयर उनके डीलिस्ट हो चुके होंगे। ये चीज़ आप लोगों को कभी बताई नहीं जाती है और आप लोग उनको समझते भी नहीं हैं। जब तक आप ये सी ये सारी चीज़ें शेयर मार्केट की बारीकियां नहीं समझेंगे तब तक आप लोग प्रॉफिट नहीं बना सकते और बड़ा पैसा या बिग मनी मैं कहूँगा नहीं बना पाएंगे। बड़ा पैसा बनाना है तो लॉन्ग टर्म का आपका विज़न जो है होना चाहिए शेयर मार्केट के अंदर। इवन आप लोग सोचिए, आप जब स्टडी करते हैं, आप फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक स्टडी करते हैं, उसके बाद कोई कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं, जैसे कि किसी को फार्मा में जाना है, किसी को इंजीनियरिंग में जाना है, किसी को अलग-अलग फील्ड में जाना है, किसी को जैसे डॉक्टर बनना है, तो अलग-अलग फील्ड के लिए आप उसके बाद ट्वेल्थ के बाद जो है स्टडी करते हैं। यानी कि 12 साल की पढ़ाई, उसके बाद लगभग 4 से 5 साल के यहाँ पे ये कोर्सेज, उसके बाद आपको कंपनियों में जाके एक्सपीरियंस लेना है, हॉस्पिटल्स में जाके एक्सपीरियंस लेना है, तब जाके आप एक प्रोफेशनल बन पाते हैं। तब जाके क्या बन पाते हैं, एक प्रोफेशनल वहाँ पे बन पाते हैं। कितने साल? लगभग 20 साल की मेहनत के बाद। लेकिन शेयर मार्केट में क्या है, मैंने आज डीमैट अकाउंट ओपन किया, कल मैं पैसे लगाऊंगा और परसों मैं करोड़पति बन जाऊं, ऐसा होना क्या मुमकिन है शेयर मार्केट में? मैं कहता हूं बिल्कुल भी नहीं। और अगर आप लोगों की अभी भी यही थिंकिंग है, यही थिंकिंग है तो निकल जाइए, डीमैट अकाउंट बंद कीजिए, इस वीडियो को अभी क्लोज कर दीजिए और निकल जाइए शेयर मार्केट में, क्योंकि शेयर मार्केट आप लोगों के लिए नहीं है। ये जो थिंकिंग है दोस्तों, ये चेंज करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, थिंकिंग चेंज करनी होगी। पैसे जो हैं कभी भी पेड़ पे नहीं लटकते हैं कि गए और तोड़ के ले आए। यहाँ पे पैसा बनने में टाइम लगता है शेयर मार्केट के अंदर। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, ये तो रहा कि आप लोगों को किस तरह का जो है लॉन्ग टर्म का व्यू अपने माइंड में हमेशा रहना चाहिए और शेयर मार्केट के प्रति जो मिथ हैं वो मिथ बस्ट हम करते रहते हैं हर एक वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में दो Stocks आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बगल में बेल का जो बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और ऑल सेलेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जो पहली कंपनी है, पहली कंपनी जैसे कि मैंने कहा ही था न्यू एज बिजनेस है। तो यहाँ पे क्लोथिंग, जैसे मेनली ये कंपनी जो है फैशन के प्रोडक्ट, ब्यूटी केयर के प्रोडक्ट की जो है ये मान लीजिए सप्लाई करती है। यहाँ पे देखेंगे women, man, kids, home, tech जो भी प्रोडक्ट हैं इजीली इनकी वेबसाइट पे जाके आप उनको परचेज़ कर सकते हैं। अलग-अलग कैटेगरीज़ के अंदर जो है इनके यहाँ पे प्रोडक्ट मिलते हैं, वुमेन, मैन, किड्स या होम के लिए, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था। टेक जैसे कि यहाँ पे जो भी हैं स्मार्ट वॉचेज़ हैं, स्पीकर हैं, हेडफोन्स हैं, सारी की सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और लगभग लगभग सारे ब्रांड्स जो है अवेलेबल यहाँ पे हैं। लेकिन कंपनी जो है इतना खास ग्रो नहीं कर रही है, लेकिन उसके बावजूद इसका शेयर प्राइस अभी एक ऐसे मुकाम पे आ चुका है कि जहाँ से बाई करके एक लंबे समय में पैसा यहाँ पे बन सकता है। तो कंपनी का नाम आप लोग एग्जाम्पल में, सॉरी कमेंट में बताइए कि कंपनी का क्या नाम है, अब आप लोग अंदाज़ा लगाइए। मार्केट कैपिटलाइजेशन इस कंपनी का अड़तीस हज़ार एक सौ।
करोड़ रुपए का है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत ही हाई है, देख लीजिए यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत हाई है। रिजर्व्स 1314 करोड़ के और डेट 907 करोड़ रुपए का है, तो ऑलमोस्ट डेट फ्री ये कंपनी है। अगर बात करते हैं इसकी प्रॉफिट ग्रोथ की with comparison to previous year, तो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो नेगेटिव में है with comparison to previous year. Company का आर ओ सी लगभग सात प्रतिशत और रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग साढ़े चार प्रतिशत के करीब है। सेल्स ग्रोथ, कंपनी की सेल्स जो है इंक्रीज हुई हैं ऑलमोस्ट थर्टी सेवन परसेंटेज की हैं। कैश इक्विवेलेंट कंपनी के पास एक सौ इकसठ करोड़ रुपए के हैं। कंपनी का नाम है नायका। जी हाँ दोस्तों, नायका। तो करंट प्राइस चल रहा है एक सौ चौंतीस रुपये के करीब। इस शेयर ने स्प्लिट भी दिया था अपने SHAREHOLDER को वन इस टू फाइव के रेशियो में, यानी कि एक शेयर के बदले पाँच शेयर में इसको डिवाइड कर दिया था कंपनी ने। अगर देखा जाए इसका 52 वीक का हाई और लो, 52 वीक का हाई तीन सौ अड़तालीस रुपये का। इवन ये जो प्राइस है दोस्तों एडजस्ट किया गया है स्प्लिट के बाद, अदरवाइज़ हज़ार रुपये के करीब जो अंदाजे से मैं बता रहा हूँ, हज़ार रुपये के करीब इसका जो है आईपीओ का प्राइस बैंड था। अभी कहाँ चल रहा है? अपने 52 वीक के लो के करीब। तो मौका है। यहाँ पे इसका रेवेन्यू अगर देखें नेट सेल्स तो 3,773 करोड़ रुपए की रही 2022 में, और हर साल यहाँ पे ये ग्राफ जो है नॉर्थवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है। 2022 में नेट प्रॉफिट 41 करोड़ रुपीस का रहा कंपनी को। शेयर होल्डिंग पैटर्न, मैक्सिमम जो शेयर हैं प्रमोटर के पास 52 परसेंटेज, पब्लिक 38 परसेंटेज, एफ आई आई ने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर रखा है साढ़े छः प्रतिशत का, और डी I I तीन प्रतिशत की शेयर होल्डिंग है। तो सभी ने जो है इन्वेस्टमेंट यहाँ पे अच्छा कर रखा है। कंपनी को नायका के नाम से भी जाना जाता है और साथ ही साथ एफएशन ई कॉमर्स वेंचर्स लिमिटेड के नाम से भी इसको जाना जाता है और इसी के नाम से आप लोगों को शेयर मिलेंगे। इवन नायका भी आप डालेंगे तो नायका से एन एस ई के ऊपर ये मिल जाएगा आप लोगों को। एक सौ तैंतीस रुपये के करीब ये शेयर चल रहा है और अपने ऑल टाइम हाई से 66 परसेंटेज के डिस्काउंट पे मिल रहा है। तो सोच लीजिए दोस्तों 66% डिस्काउंट पे, यानी कि टू थर्ड लेस मिल रहा है अपने ऑल टाइम हाई से। और जब से इसका आईपीओ आया लगातार ये शेयर जो है गिरता ही यहाँ पे रहा है। मौका है क्योंकि सौ डेढ़ सौ रुपये में आज की डेट में आता ही क्या है, इवन दस दस शेयर अगर आप Buy करते हैं, लेकिन लंबे समय के लिए दोस्तों, कम समय में, छोटे समय में, या आप लोग सोचेंगे एक दो साल में मैं पैसा बना दूं, ऐसा होना मुश्किल है, डिफ़िकल्ट होता है और आप लोगों के पैसे जो हैं फंस जाते हैं। तो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। ये तो रहा पहला शेयर। अब जो दूसरी कंपनी है दोस्तों, इसका भी हाल ही में जो है आईपीओ आया था। आप लोगों को बता दूं, वाइन मैन्युफैक्चरिंग ये कंपनी है, वाइन की जो है प्रोडक्शन ये कंपनी करती है। इसके कुछ ब्रांड्स में आप लोगों को बताऊं, Rasha, the Shores, Dindori and Sula Classics. अब आप लोगों को इसका नाम का अंदाज़ा तो हो ही गया होगा।
सुला वाइनयार्ड्स जो है कंपनी का नाम है, इसके ये कुछ यहाँ पे प्रोडक्ट आप लोगों को सामने दिख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है और आप एक ऐसा डीमैट अकाउंट चाहते हैं कि जहाँ में डीमैट अकाउंट ओपन करके आप सभी जगह इन्वेस्ट कर, कर पाएँ, यानी कि इन्वेस्ट इन एवरीथिंग, सभी जगह इन्वेस्ट कर पाएँ, तो उसके लिए Zerodha का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप शेयर मार्केट के बारे में सीखना चाहते हैं, फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो उसके लिए Angel One का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Angel One के अंदर जो है डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल नहीं है, जीरो चार्जेस लगते हैं डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए। और अगर आपको एक ऐसा डीमैट अकाउंट चाहिए जहां पे कि आप लोगों को अकाउंट मेंटेनेंस कुछ भी ना लगे, तो UPSTOX का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पे अकाउंट मेंटेनेंस UPSTOX के अंदर कुछ भी चार्ज नहीं लिए जाते हैं, जीरो चार्जेस हैं और इंट्राडे के लिए ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किया जाता है। तो तीनों के लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अगर हम बात करें सुला वाइनयार्ड्स की, तो 3176 करोड़ रुपए का market capitalisation, R O C fourteen percentage, return on equity thirteen and half, debt की बात करें 226 करोड़ रुपए, रिजर्व्स 399 करोड़ का, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ही ज़बरदस्त धांसू 1964% की, सेल्स ग्रोथ 27% की है, लेकिन कंपनी ने अभी तक डिविडेंड कभी दिया नहीं है। हो सकता है कि आने वाले सालों में ये कंपनी डिविडेंड दे। करंट प्राइस 377 रुपये के करीब चल रहा है, 52 वीक का है 392 का, तो अपने ऑल टाइम हाई पे चल रही है, लेकिन प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो चुकी है 27% और अपने 52 वीक के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने के दौरान ही कंपनी ने 20% के शेयर दिए हैं। अभी हाल ही में इसका आईपीओ आया था। 2020 में कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी थी, लेकिन अभी अच्छा खासा प्रॉफिट कंपनी को हुआ है। 424 करोड़ रुपए की सेल्स हुई 2022 में और 52 करोड़ रुपीस का कंपनी का प्रॉफिट बना। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप लोग देखेंगे तो डीआईआई लगभग 9%, एफआईआई साढ़े सात प्रतिशत, public fifty six percentage and promoter twenty seven percentage. तो प्रमोटर के पास थोड़ा सा यहाँ पे कम है शेयर होल्डिंग। बात करें सुला वाइनयार्ड्स लिमिटेड की, तो कंपनी एक अच्छे खासे वैल्यूएशन पे मिल रही है, लेकिन थोड़ा सा करेक्शन अगर होता है, यहाँ पे मौका बनता है तो आप लोग बाइंग कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो अभी भी यहाँ पे बाइंग की जा सकते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को क्लियरली हमेशा बताता हूँ कि जिन भी शेयर्स के बारे में हम लोग बताते हैं वो कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट आप लोगों को हम शेयर्स के बारे में जो है इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं और किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप लोगों को उसको थॉरो स्टडी ज़रूर करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।